Hello traders, welcome back to my channel. चलो देख लेते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी में क्या व्यूज बन रहे हैं और कल कौन से स्टॉक्स हम यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो कि निफ्टी का वीकली का चार्ट लगा हुआ है और पूरा टॉप डाउन analysis हम यहाँ पर करने वाले हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर क्या डिस्कस किया था, अगर आप मेरे एक रेगुलर व्यूअर हो तो आपको पता होगा हमने यहाँ पर फिबोनाची एक्सटेंशन यूज किया था कोरोना के फॉल को। मतलब कोरोना के फॉल को एकदम हमने टॉप से लेके बॉटम तक फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल लगाया था और ये लेवल्स हम लगभग कोरोना का फॉल जब तक आया था उसके बाद से जब मार्केट रिकवर होने लगा था, ये लेवल्स मैं आपके साथ में डिस्कस कर रहा हूँ। और ये लेवल्स सिर्फ मैं आपके साथ में वीकली analysis में डिस्कस करता हूँ, आपको पता है क्योंकि ये वीकली टाइम फ्रेम के लेवल्स है। और आप यहाँ पर देख सकते हो कि 1.272 का लेवल, 1.618 का लेवल और साथ में ही 2.272 का लेवल अभी यहाँ पर बहुत ही अच्छे से काम कर रहा है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि जब 2.272 पर प्राइस जा रही थी, यहाँ पर अप्रोच कर रही थी, तभी मैंने बोला था कि एक रिट्रेसमेंट यहाँ पर से देखने को मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पर impulse move, retracement, impulse move और ये रिट्रेसमेंट और एक इंपॉर्टेंट फिबोनाची का लेवल, ये सीक्वेंस यहाँ पर सिंपल बन रहा था। इसी वजह से एक रिट्रेसमेंट पुल बैक हम यहाँ पर से एक्सपेक्ट कर रहे थे। अभी सिंपल अगर हम यहाँ पर से थोड़ा सा वीकली टाइम फ्रेम का चार्ट जूम इन करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि लगभग फोर वीक से मार्केट यहीं पर रुका है। ये जोन यहाँ पर मार्केट बना दिया है मार्केट ने, एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट पर भी है। बट एक बात यहाँ पर से क्लियर है, जब तक ये जोन यहाँ पर से ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन ना हो जाए, नेक्स्ट वीक में हमें इतने अट्रैक्टिव ट्रेड्स हमें निफ्टी में नहीं मिलने वाले। मैं आपको पूरा analysis बताऊंगा, बट यस, अगर इंट्राडे में या फिर स्विंग बेसिस पे हमें ऑप्शन बाइंग के ट्रेड्स लेने हैं तो मार्केट को ये रेंज ब्रेक करना होगा, और अगर आप एक ऑप्शन बायर हो तो आपको उसके लिए वेट करना होगा। अभी अगर आप सिंपल देखोगे, अगर हम डेली टाइम फ्रेम में चलेंगे तो प्राइस सपोर्ट कहाँ पर ले रहा है, तो यहाँ पर हमने क्या डिस्कस किया था कि प्राइस ने एक अच्छा इंपल्स मूव लिया, then market यहाँ पर रिट्रेसमेंट ले रहा है। तो इसी वजह से हमने यहाँ पर फिबोनाची रिट्रेसमेंट का टूल लिया और इस वाले इंपल्स मूव को एकदम बॉटम से लेके टॉप तक लगा दिया। और आप यहाँ पर देख सकते हो प्राइस जो है वो एग्जैक्टली 0.5 पे सपोर्ट ले रही है, मतलब 0.5 का लेवल यहाँ पर इंपॉर्टेंट सपोर्ट की तरह काम कर रहा है। सिंपल हम यही लेवल मार्क करेंगे, बाकी के फिबोनाची लेवल्स यहाँ पर से थोड़े देर के लिए हटा देते हैं क्योंकि यहाँ पर चार्ट क्लियर रहेगा। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर बहुत बार बियर ट्रैप ऑलरेडी हो चुका है, इसका मतलब यहाँ पर बायर्स बहुत ही स्ट्रांग है। बट एक बार ये सपोर्ट ब्रेकडाउन हो जाए इसके बाद में हमें एक बहुत ही अच्छी रैली डाउन साइड में देखने को मिल सकती है। डायरेक्टली सपोर्ट हमारा 0.618 का लेवल होने वाला है, ठीक है। और अभी यहाँ पर थोड़ा सा अगर हम यहाँ पर से फोर आवर के टाइम फ्रेम में चलेंगे तो मैं आपके साथ में एक ट्रेंड लाइन भी डिस्कस करना चाहता हूँ। यहाँ पर ये ट्रेंड लाइन बहुत ही अच्छे से काम कर रही है। आप सिंपल अगर मैं आपको यहाँ पर बताऊं, अगर आप एक ऑप्शन सेलर हो तो आपको सिंपल क्या वेट करना है, एक तो यहाँ पर से ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हो जाए, देन आप यहाँ पर से लॉन्ग के ट्रेड सेटअप से यहाँ पर ट्रेड कर सकते हो, अदरवाइज प्राइस यहाँ पर से ब्रेक डाउन कर दे, देन आप यहाँ पर से शॉर्टिंग के सेटअप्स ट्रेड कर सकते हो। आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर बहुत बार बियर्स भी ट्रैप हो रहे हैं, इस वजह से अगर आपको सेलिंग करनी है ना तो मैं आपको सिंपल बोल रहा हूँ, जब भी मार्केट ब्रेकडाउन करेगा यहाँ पर कोई बियर स्ट्रक्चर ढूंढो, देन यहाँ पर से शॉर्ट करो, देन वो यहाँ पर हाइयर प्रोबेबिलिटी ट्रेड्स बनने वाले। अदरवाइज कल के लिए इंट्राडे के लिए निफ्टी में कुछ ऐसे स्पेसिफिक ट्रेड्स मेरे पास नहीं है, क्योंकि मार्केट यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा वोलेटिलिटी दिखा रहा है और मैं फोर्सफुली आपको कोई भी सेटअप नहीं समझाना चाहता, नहीं बताना चाहता हूँ, क्योंकि मैं भी नहीं ट्रेड करूंगा। मैं आपको वही ट्रेड सेटअप बताता हूँ जो मैं प्लान करता हूँ कि मैं अपने trading में ट्रेड करूंगा। तो यहाँ पर मेरे लिए कोई सेटअप नहीं है, बट अगर ये ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन हो रहा है तो ऑब्वियसली हम यहाँ पर ट्रेड्स ले सकते हैं। अभी यहाँ पर से बैंक निफ्टी की तरफ चलते हैं। ये सारे लेवल सबसे पहले मैं हटा देता हूँ और बैंक निफ्टी में हमने क्या डिस्कस किया था, अगर हम यहाँ पर से वीकली टाइम फ्रेम में चलेंगे तो हमने यहाँ पर सिंपल डिस्कस किया था कि ये एक टाइम पर ऑल टाइम हाई का रेजिस्टेंस था, प्राइस ने यहाँ पर से रिजेक्शन भी लिया हुआ था और प्राइस अभी यहाँ पर सपोर्ट ले रहा है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि सेम निफ्टी की तरह बैंक निफ्टी भी यहाँ पर होल्ड कर रहा है, यहाँ पर सपोर्ट ले रहा है। बट यहाँ पर कुछ डिटेल में और भी लेवल से, ये पर्पल कलर का लेवल है ही, बट अगर हम यहाँ पर से डेली टाइम फ्रेम में चलेंगे तो यहाँ पर एक फिबोनाची का भी लेवल है। सिंपल यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, फिबोनाची रिट्रेसमेंट का टूल लेंगे और इस वाले इंपल्स को बॉटम से लेके एकदम टॉप तक लगा देंगे कुछ इस तरीके से। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस जो है वो यहाँ पर 0.382 पर सपोर्ट ले रहा है और ये यहाँ पर स्ट्रक्चरल लेवल भी है, इसी वजह से ये लेवल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये मैं अपने चार्ट के ऊपर सिर्फ मार्क करना चाहता हूँ। अभी अगर आप यहाँ पर देखोगे तो सेकेंड टाइम 0.382 पर प्राइस ने सपोर्ट नहीं लिया है, टच नहीं किया है, प्राइस इस पर्पल लाइन पर सपोर्ट ले रही है। अगर ये पर्पल लाइन डाउन साइड में ब्रेकडाउन करती है तो नेक्स्ट सपोर्ट हमारा 0.382 का लेवल होने वाला है, मतलब लगभग लगभग 41,600 का लेवल होने वाला है। अभी सिंपल यहाँ पर हम किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, यस बैंक निफ्टी में बहुत ही अच्छे ट्रेड सेटअप्स बन रहे हैं, वो मैं आपके साथ में यहाँ पर डिस्कस करना चाहता हूँ। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, टॉप से लेके बॉटम तक फिबोनाची लगाएंगे। प्राइस ने एक बहुत ही अच्छा स्विंग लगाया, देन प्राइस यहाँ पर सपोर्ट लेके थोड़ा सा पुल बैक लेने का ट्राई कर रहा है। तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर फिबोनाची रिट्रेसमेंट का टूल ले सकते हैं और एकदम टॉप से लेके बॉटम तक यहाँ पर कुछ इस तरीके से लगा सकते हैं। और अभी फिलहाल आप यहाँ पर देख सकते हो प्राइस ने हमारे 0.382 से ही रिजेक्शन हमें दिखाया। आप यहाँ पर देख सकते हो प्राइस ने यहाँ पर से रिजेक्शन हमें दिखाया, मतलब ये लेवल्स बहुत ही अच्छे से काम कर रहे हैं। देन हम यहाँ पर नेक्स्ट भी लेवल मार्क करेंगे 0.5 का लेवल, देन ये 0.618 का लेवल। और इन लेवल्स की खासियत ये है कि वो स्ट्रक्चर लेवल के साथ में भी कोइंसाइड कर रहे हैं। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो ये 0.382 का लेवल यहाँ पर अच्छे से काम कर ही रहा है। उसके बाद में 0.5 का लेवल यहाँ पर ये स्ट्रक्चरल लेवल के साथ में कोइंसाइड कर रहा है और ये 0.618 का लेवल आप यहाँ पर भी देख सकते हो कि प्राइस यहाँ पर भी ये स्ट्रक्चरल लेवल के साथ में कोइंसाइड कर रहा है। इसी वजह से ये लेवल्स बहुत ही अच्छे से मार्केट में, लाइव मार्केट में काम करने वाले। अभी हम यहाँ पर ट्रेड किस तरीके से लेंगे, यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा वोलैटिलिटी है, इसी वजह से ये जोन में यहाँ पर मैं ट्रेड नहीं करूंगा। अगर प्राइस हमारे 0.382 को कल ब्रेकआउट कर देती तो ऑब्वियसली यहाँ पर पुल बैक देखकर हम यहाँ पर एक लॉन्ग का ट्रेड ले सकते हैं। 0.5 पर हम यहाँ पर टारगेट रखेंगे। 0.5 से भी अगर ब्रेकआउट होता है तो नेक्स्ट ट्रेड हम यहाँ पर ले सकते हैं। 0.618 का हमारा टारगेट रहेगा। और जब भी प्राइस 0.5 या फिर 0.618 ये लेवल पे जाएगी और अगर यहाँ पर कोई बेयरिश स्ट्रक्चर बनाती है तो ऑब्वियसली उसके ब्रेकडाउन पे यहाँ पर से मैं रिवर्सल सेटअप्स लेने का ट्राई करूंगा, क्योंकि मार्केट यहाँ पर डाउन ट्रेंड में है, मार्केट यहाँ पर से एक पुल बैक ले सकता है। अगर रिवर्सल पैटर्न बन रहा है तो फिर से मार्केट यहाँ पर गिर सकता है, तो उसके लिए भी हमें यहाँ पर एक्टिवली देखना है, प्राइस को ऑब्जर्व करना है। तो यही पूरा पूरा analysis बन रहा है निफ्टी और बैंक निफ्टी का। अभी यहाँ पर से स्टॉक्स के analysis डिस्कस कर लेते हैं। एक ही स्टॉक है मेरे पास आरबीएल बैंक, बट बहुत ही अच्छा analysis यहाँ पर बन रहा है। आरबीएल बैंक का ट्रेड मैंने आपको ऑलरेडी यहाँ पर बता दिया था कि जैसे ये स्विंग हाई यहाँ पर क्रॉस किया मार्केट ने, हमने क्या किया यहाँ पर टॉप से लेके बॉटम तक फिबोनाची एक्सटेंशन के लेवल्स मार्क किए, क्योंकि हमें यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग के लेवल्स मिले। तो ये 1.272 और 1.618 एक यहाँ पर बहुत ही अच्छा यहाँ पर जोन बन रहा था, मार्केट 1.618 से रिजेक्ट हो रहा था और प्राइस यहाँ पर डबल टॉप पैटर्न बना रहा था, जिसका अभी ब्रेकडाउन एंड रीटेस्ट भी हुआ है, बट यहाँ पर इतनी स्ट्रेंथ नहीं दिख रही है। बट यस, फिर भी मार्केट यहाँ पर नीचे अपने प्रीवियस स्विंग हाई तक आ सकता है, देन यहाँ पर सपोर्ट लेके फिर से ऊपर जा सकता है। यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा ट्रेड बनेगा। हम क्या करेंगे, 15 मिनट टाइम फ्रेम में चलेंगे और आप यहाँ पर देख सकते हो कि मार्केट यहाँ पर कंसोलिडेट होते हुए गिर रहा है। तो हम सिंपल क्या करेंगे, ये जो लो है यहाँ पर ये मार्क करेंगे और जैसे इसका ब्रेकडाउन होगा हम कोई भी पुल बैक देखकर यहाँ पर से शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी ले सकते हैं। एक बहुत ही अच्छी लॉन्ग की अपॉर्चुनिटी बन सकती है। बट अगर मार्केट फिर से 180 के ऊपर निकल आता है, कोई भी पुल बैक दिखता है, तो इस लेवल के ऊपर मैं बाइंग करना चाहूंगा, क्योंकि शॉर्ट साइड में इतना मुझे स्ट्रेंथ नहीं दिख रहा है। यस, अगर ये कल अपना प्रीवियस स्विंग लो ब्रेकडाउन कर रहा है, अच्छा मोमेंटम डाउन साइड में है, तो हम यहाँ पर शॉर्टिंग लेने वाले हैं। बट अगर मार्केट यहाँ पर पुल बैक लेता है या फिर 180 के ऊपर आ जाता है, इसका मतलब ये ब्रेकडाउन फेल हो जाएगा, बहुत सारे बियर्स यहाँ पर ट्रैप हो जाएंगे, उसकी वजह से हमें यहाँ पर से बुल रैली देखने को मिल सकती है, उसके लिए भी रेडी रहना है और यही यहाँ पर ट्रेड सेक्टर्स बन रहे हैं। ठीक है, तो यह है मेरे निफ्टी और बैंक निफ्टी के analysis और स्टॉक्स के analysis भी मैंने आपके साथ में शेयर कर दिए। तो होप आपको ये पूरे analysis समझ में आ गई होगी, पसंद आ गई होगी। अगर analysis पसंद आई तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके फ्रेंड के साथ, trading के साथ शेयर कर दीजिए और ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you very much.